संख्या के हिसाब से भागीदारी की बात करने वाले tejashwi yadav के पार्टी का एक बार फिर से पोल खुला है। ना तो टिकट बंटवारे में सामाजिक न्याय दिखा और ना ही ए टू जेड दिखा। मतलब एक बार फिर से यह कहा जा रहा है कि rjd मतलब सिर्फ और सिर्फ यादवों की पार्टी है। मंत्रिमंडल विस्तार में यादवों का दबदबा दिखता है, टिकट बंटवारे में भी यादवों का दबदबा दिखता है। मुसलमान पूरी तरीके से हाशिए पर चले गए हैं। इसीलिए सवाल बड़ा है कि क्या lalu prasad yadav, rjd, tejashwi yadav ने एक बार फिर से मुसलमानों को ठगा है? चूंकि बिहार में 40 लोकसभा की सीट और उन 40 लोकसभा सीट में से 23 सीटों पर राष्ट्रीय जनता दल चुनाव लड़ रही है इंडिया गठबंधन के अंदर। हालांकि 26 सीटें rjd कोटे में आई थी, लेकिन 3 सीटें मुकेश सहनी की पार्टी को दे दी गई और 23 सीटों पर rjd खुद चुनाव लड़ रही है और टिकट बंटवारा हो चुका है। हर एक सीट पर rjd ने अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है और इस ऐलान के साथ मुसलमान पूरी तरीके से हाशिए पर चले गए। मतलब लोग यह भी कह रहे हैं कि अगर rjd को टोपी पहन लेने से, चादर चढ़ा देने से मुसलमान का वोट मिल ही जाता है तो फिर टिकट देने की ज़रूरत क्या है? चूँकि 23 सीटों में से 9 यादवों को टिकट दिया गया है और सिर्फ और सिर्फ 2 मुसलमान को टिकट दिया गया है। आपको याद होगा वो दिन जब tejashwi yadav डंके की चोट पर हर मंच से कहते नजर आ रहे थे कि जाति जनगणना होना बेहद जरूरी है ताकि हर एक जाति धर्म का आंकड़ा हो और उनके उनकी संख्या के हिसाब से भागीदारी दी जाएगी। मतलब जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। और यह भी कहा जा रहा था कि 10% वाले 90% पर कब्जा किए हुए हैं। मतलब सीधे तौर पर जो अपर कास्ट है, राजपूत, ब्राह्मण, भूमिहार, उनको टारगेट किया जा रहा था। लेकिन अब rjd के उस दावों का पोल खुल चुका है, चूंकि राष्ट्रीय जनता दल ने 23 सीटों में से मात्र और मात्र जिस मुसलमान की आबादी इस बिहार में 17% से अधिक है, उसमें से सिर्फ और सिर्फ 2 मुसलमान को टिकट दिया गया है, जिसमें से मधुबनी से मोहम्मद अली अशरफ फातिमी है और अररिया लोकसभा सीट से शहनवाज आलम को उम्मीदवार बनाया गया है। लेकिन जिनकी आबादी 14% है, यानी कि मुसलमानों से कम आबादी जिस यादव जाति की है, उस यादव जाति को lalu prasad yadav ने 9 उम्मीदवार दिए हैं। मतलब कि hena shahab का पत्ता भी कटा और तो और 9 यादवों को टिकट दिया गया है। कई मुसलमान के जो सीट था उसे छीन कर दूसरी जाति को दे दिया गया है। Siwanसे अवध बिहारी चौधरी के नाम का ऐलान भी rjd ने कर दिया, क्योंकि lalu prasad yadav ने सिंबल दे दिया। और शुरुआती दौर में ऐसा कहा जा रहा था कि lalu prasad yadav ने siwan सीट इसलिए छोड़ा है क्योंकि hena shahab को मनाना है, hena shahab को टिकट देना है। लेकिन हमने आपको पहले ही बताया था कि ऐसी कोई बात नहीं है, lalu yadav ने तय कर लिया है। यहाँ तक कि उन्होंने अवध बिहारी चौधरी को यह कह दिया है कि आप तैयारी कीजिए, Siwanse आप ही इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार होंगे। तो पूरी तरीके से rjd ने मुसलमानों को ठगा है, यह कहा जा रहा है। क्योंकि संख्या के हिसाब से भागीदारी की बात करने वाले राष्ट्रीय जनता दल और उनके नेता tejashwi yadav ने सिर्फ और सिर्फ दो मुसलमानों को टिकट दिया है। जिस मुसलमान की आबादी बिहार में 17% से अधिक है, उस मुसलमान को दो टिकट, और जिस Yadav की आबादी बिहार में 14% है, उस Yadav को 9 टिकट दिया गया है। तो इसीलिए लोग पूछ रहे हैं कि क्या यही tejashwi yadav का सामाजिक न्याय है, क्या यही tejashwi yadav का ए टू जेड है, क्या यही tejashwi yadav का संख्या के हिसाब से भागीदारी है, जहां एक बार फिर से यादवों की दबदबा दिखी है। मंत्रिमंडल विस्तार में जब पिछली बार महागठबंधन सरकार थी तब 7 Yadav मंत्री बनाए गए थे rjd से, और मुसलमान के नाम पर 1-2 को खाना पूर्ति के लिए वहां भेजा गया था। तो पूरी तरीके से अब हालांकि मुसलमान भी rjd से दूरी बनाने लगे हैं, क्योंकि अगर जाएंगे Siwan, गोपालगंज और सारण, महाराजगंज के क्षेत्रों में तो hena shahab का एक अच्छा प्रभाव माना जाता है, और hena shahab ने भी rjd का साथ छोड़ दिया, क्योंकि rjd उन्हें वो तवज्जो नहीं दे रही है, वो मान सम्मान नहीं दे रही है जो देना चाहिए, जैसा कि उन्होंने कई इंटरव्यू में कहा है। तो rjd को लेकर बड़ा सवाल है कि क्या rjd को अब मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए, या फिर rjd को ऐसा लग गया है कि टोपी पहनने से, चादर चढ़ाने से मुसलमान का वोट मिल ही जाता है, तो फिर मुसलमान को टिकट देने की ज़रूरत क्या है। बहरहाल आपकी क्या राय है इस विषय को लेकर, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।